नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, दीपक हूड्डा जो वैसे तो आईपीएल में KL Rahul के लिए खेलते हुए नजर आते हैं, जी हां, लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए खेलते हुए नजर आते हैं और पहले पंजाब किंग्स की तरफ से यानी KL Rahul की ही टीम से खेलते हुए नजर आते थे। लेकिन आपको बता दें दोस्तों, कल दीपक हूड्डा ने जो पारी खेली है उसकी तारीफ ना करें हम तो कहीं ना कहीं दीपक हूड्डा के साथ नाइंसाफ़ी होगी, क्योंकि आपको बता दें कल दीपक हूड्डा ने ये दिखाया कि वो किस तरह के खिलाड़ी हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, दीपक हूड्डा ने कल करिश्माई पारी खेल के दिखाई है और अपने दम पर अपनी टीम को जिताने वाली पारी खेली है। तो चलिए बात करते हैं कि किस तरह से कल दीपक हूड्डा ने बहुत ही शानदार पारी खेली है। तो दोस्तों, इंडिया और आयरलैंड के बीच में मुकाबला खेला गया, जहां पर कल दीपक हूड्डा ने दोस्तों बहुत शानदार पारी खेली और मैच जीतने के बाद सीधे KL Rahul की खूब तारीफें की हैं। तो चलिए बताते हैं कि मुकाबला कैसा रहा। देखिए, कल संजू सैमसन और ईशान किशन ओपनिंग करने के लिए आए थे। ईशान किशन सिर्फ तीन रन बनाकर बहुत ही जल्द आउट हो गए। उस टाइम पर टीम इंडिया का स्कोर सिर्फ और सिर्फ तेरह रन था और दो दशमलव एक ओवर ही हुए थे। इसके बाद दीपक हूड्डा आए, यानी दीपक हूड्डा के पास लगभग अठारह ओवर थे। अब दीपक हूड्डा ने इसका पूरा फायदा उठाया और दीपक हूड्डा ने सत्तावन ही गेंदों पर एक सौ चार रन ठोककर और दीपक हूड्डा इंडिया के चौथे ऐसे प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने इंटरनेशनल मैच में टीम इंडिया की तरफ से शतक ठोका हो। इससे पहले सुरेश रैना ने यह कारनामा किया है, रोहित शर्मा ने किया है और KL Rahul ने किया है, लेकिन अब दीपक हूड्डा ने भी ये कारनामा कर दिया टीम इंडिया के लिए। वहीं संजू सैमसन ने बयालीस गेंदों पर सतहत्तर रन ठोका। इसके अलावा सूर्य कुमार यादव ने पांच गेंदों पर तेरह रन ठोका, हार्दिक पांड्या ने नौ गेंदों पर तेरह रन। इसके अलावा किसी भी बैट्समैन ने ज़्यादा कुछ खास किया नहीं, तो इंडिया की टीम दो सौ पच्चीस रनों पर पहुंच गई। इसके अलावा फिर इंग्लैंड की टीम ने भी बहुत अच्छी शुरुआत की। पॉल स्टर्लिंग ने अठारह गेंदों पर चालीस रन ठोक डाला, तो वहीं एंड्रयू बालबर्नी ने सैंतीस गेंदों पर साठ रन ठोक डाला। हालांकि गैरेथ डेल ने सिर्फ जीरो पर ही आउट हो गए, तो हैरी टेक्टर ने अट्ठाईस गेंदों पर उनतालीस रन ठोक डाला। लॉर्कन टकर ने नौ गेंदों पर पाँच रन बनाया, जबकि जॉर्ज डॉकरेल ने सोलह गेंदों पर चौंतीस रन बनाया। वहीं मार्क एडेयर ने बारह गेंदों पर तेईस रन बनाया। तो कुल मिलाकर के इंग्लैंड की टीम भी पूरे दो सौ इक्कीस रनों तक पहुंच गई, यानी मुकाबला बहुत ही रोमांचक और कांटे का था। अब ऐसे में दीपक हूड्डा जो है उनकी पारी की ही वजह से टीम इंडिया जीत पाई, क्योंकि दीपक हूड्डा ने कल के मुकाबले में पूरे पूरे एक सौ चार रन ठोके थे। आपको जानकर काफ़ी खुशी होगी कि दीपक हूड्डा ना सिर्फ MAN OF THE MATCH बने हैं, बल्कि मैन ऑफ द सीरीज भी बने हैं। यानी कि दोनों ही मुकाबलों में दीपक हूड्डा ने ही सबसे अच्छी परफॉर्मेंस की और इसी वजह से दीपक हूड्डा को मैन ऑफ द सीरीज भी घोषित किया गया। अब इसके बाद दीपक हूड्डा का बयान आया है और दीपक हूड्डा ने बताया कि जो कुछ भी हुआ है इसका नतीजा KL Rahul की वजह से हुआ है और इसके अलावा आईपीएल की वजह से हुआ है। दीपक हूड्डा ने बताया कि किस तरह से KL Rahul ने उनको काफ़ी मोटिवेट किया है और किस तरह से आईपीएल में वो काफ़ी सपोर्ट करते हैं, इसी वजह से दीपक हूड्डा ये रोमांचक पारी खेलने में कामयाब रहे हैं। तो दीपक हूड्डा ने सीधे-सीधे KL Rahul की खूब तारीफ की है और बताया है कि आज अगर वो इतने काबिल हैं कि वो अच्छी पारी खेल सकते हैं तो इसके पीछे KL Rahul का हाथ है। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।